कि विल्कम टो आवर क्लासेश दमार्च्वे क्लासेश की अज हम कप्छा 10 के कि चेप्टर नमर्व 1.2 को लेकर आएं आप कुछ में समझेंगे कुछ समझेंगे और हर कुछन का सुलूशन देखेंगे उससे पहले आप मेरे यूट्यूब पर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे और बेल एकन दवारा न भुलिया आपको आप परते ए के बाद कलास होगी और उसमें है ना सारा चैप्टर को सुलूब कराया जाएगा और इससे पहले आप मेरे पहले वीडियों को नहीं देखे हैं पार्ट वन को उसको जाकर देख लिए ताकि उसमें आपको कुछ सुलूशन हो चले कुस्टन नमर्ट 1.1 का पहला कुस्टन मे के अभाज गुनन खंडों के गुनन फल के रुप में ब्यार्ट करना है गुनन खंड को गुनन फल के रुप में अब कैसे कीजिएगा पहले हम एक्जांपर बदा आते हैं अपने मन से ठीक है उसके बाद हम चेप्टर को स्टार्ट करेंगे जिसे मालगे आप छी आसी अब कि अब कि आप आप आसानी से निकाली जाए गुनन खंड दूस लेगे तो चोगार दूतिया इचे आप किशी भी पहार सो लग सकता है नहीं लग सकता है इसका गुनन खंड डारेक्ट दू गुनन फल जाएगा होगा ना लेकिन अगर मैं दे दिया जाए अगर आपको मां लेजए चावालिस का निकाली है तो चाहत एक दूसे लगा तो दूस लगाई तो दूस लगाई तो दूद दूद वेकम दूद वेकम तूद यह जो जो आप इसको दे गुनन खंड पल के रूपे ब्याद करनी के लिए आपको याद रखना होगा कि जो संख्या इतना बात करें तो इस संख्या की तो यहां पर दो कितना मरत रिपीट हो आए तो दो के पावर हम दो लिग देंगा दो नहीं ज़ाना हुआ कि यह हमारा थी आपको समझने आ गया और दिखा लें चलिए आप दिखा दिखाते हैं अब भी संख्या सकते को दिकात नहीं दो से लगाएंगे तो फिर नहीं से लगाएंगे तो तीन टीक है इससे ज़्याद में लाइए एक से नहीं लगाएं तो कैसे कि दूग उन्हें दोनों संख्या कितना मरत्य रिपीत होगा है तो कहिए अगर दो मरत्य रिपीत होगा है तो थे ऐसा अपको आगए होगा है चलिए चैप्न नमर बोन कहां पहला कुसर वह सोल करते हैं और बारीगी से समझते हैं उसको पहला में दिया वाँ का एक सो चालीक क्या था एक सो चालीस है कि और आप को अपांस शाथे 50 आएगा तो आया है अब इसका कुछ निवालना है तो अब बोले आपको कि जो संख्या जितना और ते रीपीट होगा उसका पावर चणा जेगा तो यह दो है कितना और के बीट पुराइब दो मर्ने रीपीट हो रहा है तो दो के पावर दो आप गुने 5 गुने सब्सक्राइब लेख संख्या में है या अपको समय में आ जाओ ठीक है पुसर नमर्दो में 156 क्या दिया हमार 156 अब 156 का निकालेगा तो क्या निकालेगा कैसे निकालें युद्ध रशे लगाएंगे दो साथ एचा लए दो आटे आटे शोला दू से लगाएंगे तो दूत तो तो निकाल दो गुझे दो गुझे तीन गुझे टे गाए तो छारीज बराव एक सो चाहर पन ब्राव लिख दीए अब इसको क्या कि आपको है जैसे बता है तो अब तो समझ गया होंगे कि कैसे लिखना है इस टैप में आपको इसका आप समय नहीं होगा अब तीन कित्र बठेक आपके दिए और की इस उत्कार है तो अब जैसे जोमें तुक्त पाचे इस तुक्त बात क्या है उसके बाद किस्ना संहें उसके आगा पांस रहें तो जह पांस रहें आख पांश गया तो पांच पाना से चाली और पच्छा पचीज दिए इसका प्ल लिए तरी गुने फाइट गुने फाइट गुने गुने से टी तर तिन के बार दो गुने पांच के बार दो ऑगुने सत्रा इसका हो गया आंसर ठीक क्यों पर नमुंट कर लिए गाँ वीडियो कुम पांच पर चार पर दो जानी साह बाद कम फांच पांच जरीका ग्ला तो साथे कम साथ उसके बार और अब ऐसे नहीं स महाइगा तो हैसे भी तो इसके झाले आसान तरीना तो साथे तो साथन साथ हों जाएगा अजीन मुल्ड मुल्ड भचा जीरओ उसके सोचेह का ताइस व्यार्ध है जूरर पर कितना हो जाएगा कि यह कोई और संख्या से लगेगा तो लगेगा बिलकुल लगेगा कितना से लगेगा तो देखते हैं कि यहां इगारा कम एगारा और एगारत्याइ तेरा इसका अंसर होगे पांच गुने साथ गुने एगारा गुने तेरा यही इसका अंसर हो जाए ठीक है कर्late करते हैं पांच के तरह बढ़े पॉछ खुशन नम्रब पांच में दिया वार कोस्फमाट पांधीमें दिया वार 24 तरह जा अब इसको कीजिए आंसर भी यह 8 तो यह यहां तो नाइन है तो थीन दोनाद चाहउ तिंचोग अबार रात तीन साथत्यक तिन से नहीं लगे रचीय है पोजसं कैस अले गगए आप अब तो डारेक्ट आपना सट्रह सबहाईगाई है तो अइसे निचसे नहीं को क्या करना है। इसने इजमा में भागे लगा तो सकर जिति हो गया उसलों इंदिते कि एक बच्छा यह बच्छा नोड़ सत्रस दिते टोले पट गया तो सबस कर देंगे तो चार सो सेंटीस आएगा अब यह संग्या फिर से कटेगा यह संख्या अब नीस से कटेगा नीस से कटेगा नीस से कटेगे तब फिर उसी प्रोजित में बाग किजीए और निकाल सकते हूं तो नीस से लाई है तो नीस का नीस से लिए और तीस उसके बाद के रहा है तो क्या वाज़ेगा पांच यह साथ इस तरह गुने नीस गुने तरीस हो जाए है तो यह आपको समझ में आ गया हो गया हुआ है चले कुसर नमबर हम दो के तरह बढ़ते हैं तो दो में दिया गया है पुर्णांकों के लिखित यूगम के एस एफ और एस एम ग्यार्ट किजिए तता इनकी जार्ट किजिए कि दो संख्याओं का गुनन फर्द यानि के इस ते अगुने एलसे हैं कि नहीं तो पहला में कुस्तन दिया हूआ है 26 और 59 पर अब क्या कि दोनों को आपको एन फेक्टर पेटर पुर्णा पड़ेगा चप्जिस का अबढ़ता तो हम शबीश का तो लि ऊतिया सब्सक्ति लेते हैं तो तेरह मत अब पर लेकर ने सबसे चोड़ी संख्या होगा और दोनों में मान जोगा जिसके पावर जितना कम होगा उसका मान वह हाँ तो दोनों के पावर ना कुछ हो तो एक है कितना है एक है और देरे अपसको अब बहुत में समझ घगे तो क्या उसके बने अब यह करें यहां पर देखिए दोनों में संक्या मिलना चाहिए इसमें डौ आ गया तो इसमें नहीं आया तो दो लिक दिया पड़नाई ऐसा नहीं करना तो किस दोनों के पावर का सबसे बाद आमान होंगा, तो दोनों में थो वायत पावर एक ही है, तो इस नहीं हम ले लेते हैं, अब उनने धूब ले लेते हैं और उने जो बचा हुआ, वही इस यह का माल जो अब इसको क्या कीजिए, तो तेजा दूना 26ाफ शाब इसमें साथ से गुना कीजिएगा, असाथ श अप्रशन निकाल यहां आप इसका क्या करने आपको जांच करना काता है कि दो संख्या होका यार किये और इसकी जांच में किजिए शन्य तो इसका जांच करने के लिए किलिए आपको he is a manakya करने आपको निकर दो संख्या होगा गुनाल पर पहले करेंगे कोन है जो फेक्टर तोरी वहीं दो संख्या है तो तो रहे हैं तो संख्या कों का गुनτε फल दो संख्या को अगुने अगोगा न होगा 26 अम्य선 में तो आप इसको गुना कीजीगा तो आपका मान आगा कितना आगा तो आपको चे करना इतना ही संख्या फिर लाना है तो आप क्या किजिएगा दो संख्या का गुनन फल बरावर है तो हमने यहां रख दिया और इसे गुना किजिएगा तो मान आपका सेम्ट यहीं मान आएगा तो आप देखिए यह बरावर यह बरावर तो हमको कहा था जाच करने के लिए अब जाश कर दिया और दोनों संख्या बरावर आ गया जब तक अब दोनों सं क्रांग 모든 नहीं आएगा तब तक आपका और क्या Mangy करें में 510 दिया हुआ है और क्या दिया हुआ हो आप का बीदमि दैर्वा डिया है को कσι旗े आपका है कि अब इसको क्या दोन को फैक्टर तो पान सो दस से 510 और बैरनम ऑन कैसे दाइज है पांसे अथ्टर निया है ु आमने दो सल राप दू न चार उसके बाद एक दू न जस रहो बाद चार नूस बाद है तो यहाँ पड़ को शक्राइब कल दो चार यहां पशपर ऊशोल कि किस संगे से लगाई यह तो तीन से लगाई यह क्योंकि है ना तीनाटे चाहुआ थिन पांचे पंगला पीनाटे तो आप इसको तोड़ लेते हैं दो से दू चौका आट दूचा के बारा दूसरा एक तो यहां पमने लिग दिया पाच्छो दस दो गुने तीन गुने पाच्छ गुने शतरा इसको आपके लिख सकते हैं कि अब आपके लिख सकते हैं कि अब आज गुर्णान खंड की वह सबसे चोटी संख्या समझें वह सबसी छोटी घात रिखाता है सबसे चोटी घात निकालने के लिए तो दोनों के पावर जो घात है तो इसमें एक गात इसमें कितना दो गाते तो दोनों में कौन कम घात है इसमें का है सबसे बड़ा होना चाहिए तो इसका सबसे बड़ा होना चाहिए तो आप क्या कीजिएगा इसको गुना कीजिएगा तब गुना करिए तो इसका मान जाएगा वाएगा तैस चाहर साथ हम गुना करके यहां पर देख लेते हैं ठीक है तैस साथ है अब क्या करना है इसका जाज करना है तो जाज करने के लिए दो संख्याओं का गुनल फल दो संख्याओं जाज को का गुणन फल लिए यहां पर तो संख्याओं को न है तुभाइग पांसो दस है और बीरान में ही तिक है तो इनका गुना करेंगे तो हमारा मान आएगा वह कितना है तो हमारा मान आएगा 46 140, 46, 9002, आप क्या करना है आपको? दो संख्याओ का, दो संख्याओ का SCF, SCF, SCF बने LCM, इस निकाल है दो संचाओं इस चाहिए इस्टेश का मान कितना है चद्धू हाइब और इसें का मान कितना है तो यह है तैस साथ अब इसको गुला के लिए हाथ तो च्छी आरीस नौग दू जीरो है यहां हमारा इस तो इतना ही फराने देते हैं फिर नेस्ट वीडियो हम बता झाल झाल झाल